साथियों नमस्कार। साथियों, वृक्ष पर्यावरण दिवस पर सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज बहुत ही शुभ दिन है, आनंद से रहें और प्रकृति के साथ रहें। आज की वीडियो की शुरुआत पावन पवित्र श्री गीता जी के श्लोक से कर रहा हूँ, जिसमें भगवान योगेश्वर कृष्ण जी ने अपने प्रिय सखा अर्जुन को संबोधित करते हुए कहा, पत्रम पुष्पम फल तोयम तोयम मे भक्त्या प्रेक्षति तदहम भक्त्युपहतम श्रामि प्रत्यात्मनः। इसका सीधा व सरल अर्थ यह है कि जो भक्त व्यक्ति फूल, फल, पत्ती व जल मुझे भक्ति और स्नेह भाव भाव से अर्पित करता है, उसे मैं स्वयं प्रेम से ग्रहण करता हूँ। इससे स्पष्ट है कि स्वयं ईश्वर को प्रकृति व पर्यावरण से असीम स्नेह है और वही स्नेह हम मानवों को, मानवों में विकसित हो, यही प्रेरणा ईश्वर ने श्री गीता जी के उक्त श्लोक में दी है। आज आप सभी जो यह गुड़हल का सुंदर पेड़ देख रहे हैं, यह पेड़ वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ, वर्ष 1919 में मेरे पूज्य पिता श्री उदय प्रताप सिंह द्वारा कटिंग से विकसित किया गया था। ये पौधा कटिंग से लगाया गया था, देसी गुलाब, देसी गुड़हल है ये, और ये कटिंग से उन्होंने रोपित किया था, जिन्हें प्रकृति व पर्यावरण से असीम असीम स्नेह था। वही कटिंग का यह पौधा यहाँ मेरे द्वारा रोपित किया गया वर्ष 1919 में। पौधे को वह देखकर व जानकर आप सभी को यह खुशी होगी कि इस पौधे की ऊंचाई आज की तारीख में टॉप बॉटम जो है वो करीब 21 फीट है। आप ऊपर से लेके नीचे तक देखें तो इसकी ऊंचाई 21 फीट है आज की तारीख में। और ये जो है आज मेरी समझ से सबसे ऊंचा वृक्ष हो गया होगा धीरे धीरे। और इसके बारे में जानकारी की गई थी, तो अगर ये एक फीट करीब इसकी हाइट और ऊंचाई हो जाए तो ये पौधे को विश्व रिकॉर्ड ग्रीनिज बुक या लिम्का बुक में स्थान प्राप्त हो सकता है। ये एक बहुत ही खुशी की बात है। आज विश्व पर्यावरण दिवस में यह मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ये एक खुशी की बात है। और ये पौधा बहुत ही आकर्षित है, बहुत ही आकर्षित है और बड़ी दूर से इसका ऊपर वाला फूल जो है बहुत दूर से लाल चमक, चमकता हुआ दिखाई देता है। इतनी अधिक ऊंचाई तक ले जाने में हमारे बच्चों का इस पौधे से लगाव और उनका सेवा भाव है। उक्त पौधे की एक और विशेषता है कि इसमें बारह महीने फूल आते हैं। सीजन पर बड़े बड़े व चमकीले फूलों की संख्या करीब डेढ़ सौ तक पहुँच जाती है सर। मैंने कई बार देखा और जो फूल इसके गिरते हैं, सबसे बड़ी खूबी की बात यह है गुड़हल के पेड़ में कि इसके फूल प्रतिदिन खिलते हैं और प्रतिदिन दूसरे दिन गिर जाते हैं। तो गिर जाते हैं तो अगर आप उनको काउंट कर लें तो मालूम पड़ जाएगा कि कितनी संख्या है। तो करीब डेढ़ सौ तक पहुँची अपने अपने सीजन में जब ये अपने होता है और तब इसमें बहुत फूल आते हैं। इस पेड़ में और हमको काफ़ी अनुभव भी मिल रहा है। देखिए, अभी थोड़ी देर पहले यहाँ हम्बर्ग चिड़िया बहुत छोटी जो होती है काले रंग की, वो अभी आई थी, लेकिन अब कहीं अपना उड़ गई है। इसके घने पत्ते व डालियों में अभी भी आप देखिए फाख्ता का इसमें वो रखा हुआ है घोंसला, और करीब दो महीने हो गए। फाख्ता, बुलबुल और विभिन्न तरह की चिड़ियाँ इसमें अपना अपना घोंसला बनाती हैं और सुरक्षित निवास करती हैं। ये एक बहुत खुशी की बात है। इससे कई तरह के बहुत अनुभव हुए। और इस पौधे में एक और बात है कि इस पौधे की रक्षा करने में भी बड़ा हम लोगों को संघर्ष करना पड़ा, क्योंकि इसमें कभी अभी इसी तरह गर्मियों में इसमें सफ़ेद लालसा लासा वाला कीड़ा जो है लगता है और वो इसके पूरे पत्तों को और इसके जो है डालियों को खा जाता है। और लगभग लेकिन दो तीन साल से एक जैविक कीटनाशक का हमने इसमें छिड़काव किया और वो स्वयं हमने बनाया। एक हमको संत जी मिले थे, उन्होंने हमको बताया और उसके आधार पर हमने बनाया इसको और उसकी, उसी का मैं उपयोग करता हूँ। उस जैविक फार्मूले को मैं आपको बता रहा हूँ, आप सभी को। मैंने करीब दो लीटर पा, पानी लिया, सादा पानी, और उसमें करीब 200 ग्राम राख जली हुई पत्तियों की और सबकी राख जो है उसमें डाली। और राख डालने के बाद फिर उसमें नीम के पत्ते डाले और दो चम्मच सर्फ डाला। सर्फ डाला और सर्फ डाल के उसको गर्म किया। करता हूँ मैं ऐसा, साल में दो बार मैं इसमें छिड़काव करता हूँ। और उससे उसका फिर मैंने एक गर्म पानी करके, फिर गर्म पानी जब ठंडा हो जाए तब उससे इसको जो है हमने छिड़काव किया इसके ऊपर। और तभी से इसके सारे पत्ते आप देख रहे होंगे कितने हष्ट-पुष्ट हैं और बहुत ही हरे एकदम डार्क रंग के हो गए हैं। इससे ये स्पष्ट हो रहा है कि ये पौधा बहुत ही स्वस्थ है। और फूल भी आप देखिए बहुत बड़े आकार के चमकीले फूल हैं।
बहुत ही चमकीले फूल हैं। और तो बहुत ही ये करीब 22 साल हो गए हैं इसको, और ये हमारे घर की शोभा बढ़ा रहा है और हम सबको बहुत लगाव है, सभी बच्चों को बहुत लगाव है, क्योंकि उनके बाबा के द्वारा इसकी कटिंग तैयार की गई है। आप सभी लोग भी अपने अपने घर में लगाइए और इसके डेकोरेशन और रख रखाव का इंतज़ाम जो है और व्यवस्था मेरी पत्नी श्रीमती सरता सिंह करती हैं और इसकी देखभाल मेरे सभी बच्चे करते हैं। और ये देखिए, इस बीच में एक और समस्या अभी आई। अभी पिछले दिनों जो तूफ़ान और पानी आया, उससे इसकी जो वो होती हैं डालें, वो बहुत खसखस होती हैं और खसखस होने के कारण बहुत मुलायम और कमज़ोर होती हैं, अपने आप टूट जाती हैं। तो वो इतनी तेज़ आंधी और पानी आया था कि ये पेड़ पूरी तरह से घूम गया। घूम जाने के कारण आप देख रहे होंगे कि इसमें ये दरार आ गई है, इस दरार आ गई है। मेरे बड़े भाई साहब, उनको भी प्रकृति से बड़ा लगाव है, श्री श्याम जी, उनसे मैंने इस समस्या को बताया तो उन्होंने बहुत छोटे अनुभव में अनुभव हमसे शेयर किया अपने। और जब हम लोग बहुत छोटे थे तो एक बार आंधी पानी तूफान आया था तो हमारे गांव में नीम का पेड़ जो है बहुत छोटा था इसी तरह, और वो टूट गया बीच से। तो हमारे एक बहुत ही प्रिय जो है काका थे, चिंटू काका, उन्होंने उस समय उसका बोले कि चलो आज इसका प्लास्टर करते हैं और इसका ऑपरेशन करते हैं नीम के पेड़ का। और उन्होंने ये टैक्ट बताई थी और इस तरह से उन्होंने नीम की डाली को बांध दिया था बहुत मजबूती से। जैसे मैंने इसको देखिए आप, मैंने ये प्लास्टिक की डोरी से इसको बहुत अच्छी तरह मजबूती से बांध दिया है और अब इसने मजबूती प्राप्त कर ली है। और इसको ऊपर भी मैंने वो दिया है, ऊपर आप देखिए, और ऊपर भी मैंने वो ऊपर बल्ली से इसको मैंने सहारा दे दिया है रस्सियों से, और काफ़ी मजबूत कर दिया है। और जब वो पूरा वो दिया तभी इसकी हमको ऊंचाई का सही आभास हुआ कि इसकी ऊंचाई 21 फीट हो गई। ये बहुत ही विशेष बात है साहब। और ये देसी गुड़हल है, इसको और भी कई नामों से बुलाया जाता है, जवा जपा कुसुम और Hibiscus आदि नाम इसके फेमस हैं और ये पूरे भारत में सभी जगह पाया जाता है। इसको अपने अपने घरों में लगाइए। इसका औषधि और आध्यात्मिक महत्व भी बहुत ज़्यादा है। आध्यात्मिक दृष्टि से भी ये पौधा बहुत महत्वपूर्ण है और औषधि की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसके फूलों की अगर नित्य आप चाय बनाएं तो और पिएं तो जो आप चाय पीते हैं विषैली, वो पीना आप बंद कर देंगे। इस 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 फार्मूले को रोज़ अपनाइए और इसके फूलों की चाय पिया करिए, बहुत टेस्टी होती है। बहुत बहुत धन्यवाद। और इस प्रकृति के उपहार को खूब फैलाइए और सुरक्षित रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।